Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of bas 5 minute. In this video we will discuss about specialist doctors in rural area और साथ ही साथ ये भी समझेंगे why is there a shortfall. तो first of all let's see why is it in news. आखिर ये जो specialist Doctors हैं आखिर न्यूज में क्यों है, पहले जरा इसको समझते हैं। देखिए, recently ministry of health and family welfare ने rural health डेटा से रिलेटेड एक रिपोर्ट पब्लिश किया है एंड इस रिपोर्ट को ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को पब्लिश किया गया था। और इस रिपोर्ट में कहा गया है कि there is a shortfall of more than 80% of the required surgeon and paediatrician in the community health centre across the nation. Means आप ऐसे समझिए कि according to this report nation के जितने भी Community Health Centres हैं वहाँ पर 80% जो specialist Doctors हैं उनकी कमी है। मीन्स वहाँ पर जितना रिक्वायरमेंट है उसके सिर्फ 20% ही specialist Doctors वहाँ पर वर्किंग हैं। तो इस video में हम इसी रिपोर्ट को डिस्कस करेंगे, समझेंगे कि रिपोर्ट्स की की फाइंडिंग्स क्या कहते हैं, Community Health Centres क्या होते हैं and why there is a shortfall of specialist doctors. वहाँ पे जो specialist Doctors हैं उनकी कमी क्यों है उसको भी समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। First of all let discuss about the community health centre. So it will be easy to understand about the rural health data. जो rural health डेटा जिसकी हम बात कर रहे हैं उसको समझने के लिए पहले जरा हम Community Health Centres को समझते हैं कि आखिर Community Health Centres होता क्या है, जो सी एच सी की हम बात कर रहे हैं। जनरली होता क्या है कि किसी भी जो डिस्ट्रिक्ट में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर जो गवर्नमेंट मेडिकल सिस्टम होता है ये फोर स्टेजेस पे काम करता है। फर्स्ट होता है विलेज लेवल पे। विलेज लेवल पे क्या होते हैं, पीएचसी होते हैं, जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर होते हैं ये होते हैं। सेकंड होता है ब्लॉक लेवल पे। ब्लॉक लेवल पे होता है ये Community Health Centre जिसकी हम बात कर रहे हैं। थर्ड होता है डिवीजन लेवल पे। डिवीजन लेवल पे, सब डिवीजन लेवल पे जो सब डिवीजन हॉस्पिटल होते हैं ये वर्किंग होते हैं। और फोर्थ होता है जो मेन होता है वो होता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जो कि किसी भी डिस्ट्रिक्ट में एक बड़ा हॉस्पिटल होता है वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल होता है। तो हम जिसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं ब्लॉक लेवल पे काम करने वाले Community Health Centre की। तो इस Community Health Centre की अगर हम बात करें कि Community Health Centre क्या होता है, तो बेसिकली किसी भी Community Health Centre में 30 बेड का एक हॉस्पिटल होता है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। मीन्स वहाँ पर 30 बेड की फैसिलिटी होती है एंड वहाँ पे बहुत सारे जो specialist Doctors होते हैं, जस्ट लाइक अगर कोई सर्जन हो गया या गायनाकोलॉजिस्ट हो गया या पीडियाट्रिशियन हो गए, वैसे specialist Doctors भी यहाँ पर होते हैं। एंड जो रिपोर्ट जिसकी हम बात कर रहे हैं उस रिपोर्ट में कहा गया है कि यहाँ पर जो Community Health Centres हैं वहाँ पर specialist Doctors की कमी है। तो अब जरा हम इस रिपोर्ट की जो की फाइंडिंग्स है उसको जरा डिटेल में समझते हैं। देखिए, अगर बात करें तो according to this report across the nation आप समझिए कि 6,064 Community Health Centres हैं और यहाँ पर जो नंबर्स ऑफ specialist Doctors हैं उनका लार्ज स्केल पे कमी देखने को मिलता है। अगर हम सेक्शन वाइज बात करें तो इसमें कहा गया है कि जितने भी Surgeons हैं उसकी कमी 83% है। मीन्स 83% जो सीट्स हैं वहाँ पर सर्जन्स की वो खाली पड़ी हैं। 74% जो गायनाकोलॉजिस्ट हैं उसकी सीट खाली पड़ी है। मीन्स नंबर कम है, बहुत ज़्यादा है। फिजिशियन की अगर हम बात करते हैं तो फिजिशियन को समझिए कि 79% फिजिशियन की सीट खाली है। मीन्स ओवरऑल आप देखिए, चाहे पीडियाट्रिशियन हो चाहे कोई भी specialist Doctors हो, वहाँ पर इनकी कमी देखने को मिल रही है, इस रिपोर्ट में कहा गया है। And according to this report अगर हम बात करते हैं अलग डेटा की, तो इसमें कहा गया है कि नेशन वाइड आप समझिए कि 2005 से कंपेयर किया गया है। 2005 में कहा गया है कि नेशन वाइड जितने भी Community health centre थे उसमें जितने नंबर ऑफ doctor वर्किंग थे वो थे 3350 doctor, और यहाँ पर 2022 तक आते आते इनका नंबर बढ़ चुका है। नंबर बढ़ा है कितना है, करंट सिनेरियो में 4485 doctor हो चुके हैं। मीन्स अप्रॉक्स समझिए क्या है, 25% का इंक्रीज यहाँ पर हुआ है नंबर ऑफ doctors में। बट अगर अदर हैंड हम बात करते हैं तो ये जो, अ, Community health centres हैं उसका भी नंबर बढ़ा है। ऐसा नहीं है कि Community health centres का नंबर नहीं बढ़ा है। अकॉर्डिंग टू डेटा ही अगर हम बात करें तो 2005 से लेकर 2022 के बीच में जो Community health centres हैं वहाँ पर जो रिक्वायरमेंट्स है doctor की, specialist Doctors की, वो 63% तक बढ़ चुकी है। अदर हैंड अगर हम बात करें कि कितने doctors वहाँ पर वर्किंग ग्रोथ हुआ है तो ये सिर्फ हुआ है 26% का। मीन्स आप समझिए कि अप्रॉक्स अभी भी 40% से ज़्यादा गैप बना हुआ है। मीन्स लार्ज स्केल पर गैप बना हुआ है, जितने doctors वहाँ होने चाहिए थे Community health centres में वहाँ पर वर्किंग नहीं है। So why there is a shortfall, means यहाँ पर इतनी कमी क्यों है, पहले जरा इसको समझते हैं। कुछ पॉइंट में समझेंगे, एक एक करके डिस्कस करेंगे कि आखिर यहाँ पर इतनी कमी क्यों है। इसको ऐसे समझिए, सिंस we ऑलरेडी डिस्कस की हमारे यहाँ पर कितने Community health centre हैं, ये है 6,064, और यहाँ पर नंबर ऑफ doctor कितने वर्किंग हैं, 4,485। तो ऐसे में आप समझिए कि जो shortfall है उसके हम 2 पॉइंट में समझते हैं। फर्स्ट पॉइंट को आप समझिए कि लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, मीन्स ऐसा समझिए कि जितने भी Community health centres होते हैं वहाँ पर लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो इक्विपमेंट्स होते हैं उसकी बहुत ज़्यादा कमी है। इसको अगर आप शहर के किसी भी छोटे मोटे हॉस्पिटल से कंपेयर करेंगे तो आप देखेंगे वहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, वहाँ पर अच्छे अच्छे इक्विपमेंट्स होंगे। तो ऐसे सिनेरियो में जो doctors होते हैं उनके तरफ से रीज़न ये बताया जाता है कि जब वहाँ पे अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, वहाँ पे अच्छे इक्विपमेंट्स ही नहीं है, तो वो जाकर किसी भी पेशेंट का कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी पेशेंट का ट्रीटमेंट करने के लिए अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है और इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होती है, बिना उसके तो अच्छे से ट्रीटमेंट हो नहीं सकता है। मीन्स एक बड़ा कारण जो doctors बताते हैं वही बताते हैं कि यहाँ पर बहुत अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होती, जिसके कारण लोग वहाँ पर जाकर इंटरेस्टेड नहीं होते हैं वर्क करने के लिए। अदर हैंड अगर हम बात करते हैं तो दूसरा जो अलग बात बताई जाती है वो कहा जाता है कि जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ पर जो सैलरी होती है वो बहुत ज़्यादा कम होती है, क्योंकि अगर प्राइवेट सेक्टर से आप कंपेयर करेंगे तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में फैसिलिटी ज़्यादा होती है, अच्छी सुविधाएँ होती हैं, अदर हैंड उनको सैलरी भी बहुत ज़्यादा मिलती है, तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण बताया जाता है। देखिए Recently अगर हम एक स्टेट के डेटा के अकॉर्डिंग बात करें तो Recently एक स्टेट में जो Community Health Centres होते हैं या जो पीएचसी होते हैं, यहाँ पर बहुत सारे doctors की वैकेंसी निकाली गई थी, बट आप समझिए कि थाउजेंड्स में नंबर पोस्ट थे, बट अप्लाई करने वालों का नंबर ओनली हंड्रेड भी नहीं था। तो आप समझिए कि काम करना तो बहुत दूर की बात है, लोग वहाँ पर अप्लाई भी नहीं कर रहे हैं। मीन्स जो doctors हैं वो जो Community Health Centres हैं, खास करके जो specialist Doctors हैं, वो Community Health Centres को उस स्टैंडर्ड का नहीं समझ पा रहे हैं जितना कि होना चाहिए। तो एक कारण ये भी है। अदर हैंड अगर सेकंड हम रीजन की बात करते हैं तो सेकंड रीजन सबसे बड़ा क्या है कि नेशन में एक्चुअली आप समझिए कि नेशन वाइड जितने भी specialist Doctors की ज़रूरत है उससे काफ़ी कम doctor every year pass out होते हैं। मीन्स हमारे यहाँ जितने specialist Doctors चाहिए, चाहे सर्जन हो, पीडियाट्रिशियन हो, चाहे रेडियोलॉजिस्ट हो, चाहे जो भी specialist Doctors हैं, उनकी जितनी डिमांड होती है उससे काफ़ी कम doctors every year pass out होते हैं। उसका सबसे बड़ा कारण क्या है, जो मेडिकल कॉलेजेज हैं उनका नंबर बहुत कम है हमारे नेशन में, खास करके जो पोस्ट ग्रेजुएट वाले मेडिकल कॉलेजेज हैं वहाँ पर नंबर बहुत कम है। तो ऐसे में आप समझिए कि जब doctor ही पास आउट कम होते हैं तो जो रिक्वायरमेंट है उसे कैसे फुलफिल किया जा सकता है। मीन्स जितने पास आउट doctors की ज़रूरत है उतने doctors every year pass out ही नहीं हो पाते हैं, तो ये जो रिक्वायरमेंट है उसे फुलफिल कर पाना भी आसान नहीं होता है। मीन्स सबसे बड़ा कारण ये भी है कि हॉस्पिटल में जो मेडिकल कॉलेजेज हैं वहाँ पर नंबर ऑफ सीटें बहुत ज़्यादा कम है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिसके कारण जितने भी Community Health Centres हैं वहाँ पर जो specialist Doctors हैं उनकी कमी देखने को मिलती है। तो होप आपको ये video समझ में आया होगा। Thanks for watching.